आपका हमारे शैनल नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल में और मैं हूँ आपके साथ आर्थी तो जाने की तरह एक बार फिर से हाजिर अपने स्पेशिल प्रोग्राम आज का राशी फल लेकार जहां हम आपको बताते हैं आज का दिन आपका किस प्रकार से गुजरने वाला है पर उससे पहले आपको बता दे कि राशी फल का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व होता है राशी के अनुसार, विक्ती के स्वभाग और उसके भविश्स से जोड़ी कई बाते पदा की जा सकती है ग्रह गोचर और नक्षत्र की चाल के अधार पर राशी फल का निर्मान खिया जाता है ग्रहों की चाल में हमेशा बदलाव होता रहता है इसी की वज़ा से हमारे द्यानिक जीवन में घट रही घटनाय कभी समान नहीं होती आज 6 नवंबर का शुब दिन है और आज भगवान गनेश की गिर्पा कुछ राशियों पर होने वाली है जिसके हम सब ही जानते हैं वदवार के दिन गनेश जी की अराधना की जाती है तो अब गनेश जी कुछ राशियों की अधूरी इच्छा को पूरा करते हुए भी दिख रहे हैं आज का दिन आपके लिए कैसा है? आज का दिन आपके जीवन में इक्या-क्या परिवर्तन लेकर आ सकता है आपके इन तमाम तरह का सवालों का जवाब आपको आज के इस राशिफल में मिलने वाला है तो चलिए शुरुवात करते हैं और सबसे पहले यहां बात होगी मेश राशिवालों की आप लोगों का साहस बढ़ सकता है किसी बड़े काम में आप लोग सफल हो सकते हैं परिवार का महौल अच्छा रहेगा जीवन साथी से सहयोग मिलेगी पढ़ाई में आपकी महनत सफल हो सकती है परिख्षा में आपको काफी अच्छे रिजॉल्फ देखने को मिलेंगे किसी कॉम्पेटीशन की तयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सका रातमग परिणाम ही हाथ लगने वाले हैं बात करेंगे अब यहाँ पर विरिशब राशी के बारे में तो आपको बता दे पारिवारिक जीवन में मधूरता आ रही है आप अपने परिवार की खुश्यों में शरीक होंगे और परिजनों के साथ कुछ बहुत जादा शानदार लम हैं अब आप व्यपीद करने वाले हैं मिथुन राशी जीवन साथी की ओर से आपको कई प्रकार की खुश्या मिलने वाली है उनके द्वारा आपको कोई खुश खबरी प्रात हो सकती है जीवन साथी आपकी भावनाओं को समझेंगे और उन भावनाओं की कदर भी करेंगे जागर को रहने से और सही दिशा में प्रियास करने से आपको जीवन में काम्याबी हासल हो सकती है चलिए बता दें हैं आपको आज का दिन करकराशी वालों के कैसा रहने वाला है करक राशी वालों का करियर चमकने वाला है नौकरी व्यवसाय में उन्नती मिलने वाली है करियर में आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे आपको आपकी मेहनत का पूरा वल भी मिलेंगे हो सकता है आपका प्रमोशन भी हो जाए चली आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे अब सिंग राशी वाले के बार में तो आपको बता दें आप लोगों का ट्रांसफर हो सकता है कंपनी आपको आपकी मन पसंद जगा भी भेज सकती है इसमें विदेश जाने की भी पूरी तरीके से संभावना बनी हुई है इस समय आप अपने कारेशेतर में कुशल पूर्वक होकर काम करें आपकी योजनाय कंपनी को लाभ पहुच्चाने वाली है कन्या राशी आज आप एक मल्ती टासकर की भूमे का निभाते हुए नजर आ रहे हैं बहुत से काम आज आप एक साथ कर सकते हैं इसके साथ आपको आपके कलीक्स का भी सपोर्ट मिलेगा व्यपार में उन्नती मिल रही है इसके अलावा एलेक्ट्रोनिक्स आइटम्स को खरीदने में भी आपकी जेब आज ढीली हो सकती है तो लाराशी आप किसी अच्छी संस्था में दाखिला ले सकते हैं अगर आप शिक्षा प्राप्ति के लिए विदेश जाना चाते हैं तो उसमें आपको अपसफलता मिल सकती है लेकिन जहां भी दाखिला ले पहले उस संस्था के बारे में अच्छी तरीके से पूरी जाच पड़ताल जरूर कर ले व्रिश्चिक राशी आपके विक्तित्व में निखार आ रहा है आपकी परसेनलिटी और भी ज्यादा अट्रेक्टिव हो रही है समय आपके अनुखूल है मेहनत का पूरा फल मिलेगा गुरू जनों का सम्मान जरूर करें और पढ़ाई में इकाग्रता बना कर रखें धनुराशी घर में किसी मांगले काम का आयोजन हो सकता है और आपकी आप अपने तमाम तरह के रिष्टेदारों से मुलाकात कर सकते हैं बड़े बुजर्गों का आशिर्वाद आपके साथ रहने वाला है और यही आशिर्वाद आपको आपके जीवन में कामियाब बनाने वाला है शली बताते हैं आपको आज का ये दिन मकर राशी क्ले कैसा रहेगा तो आपको बता दें दिन थोड़ा चुनोती भरा रह सकता है इसलिए अपने आपको पूरी तरीके से तैयार रखें वैवाहिक जीवन और जीवन में होने वाली सबी प्रकार की साजेदारी को देखा जा सकता है शुक्र के प्रभाव से आप लोगों का दामपत्य जीवन काफी अच्छा बीतने वाला है बात करेंगे यहाँ पर अपकुम्भ राशी के बारे में तो आपको बता दे आज का ये दिन आप लोगों के लिए काफी अनुकूल है दामपत्य जीवन से लेकर हर चीज में आपके लिए स्थितिया काफी अनुकूल बनी हुई है गरेश जी की खिर्पास से आपकी सभी मनोकामनाय पूरी हो सकती है अगर आप विदेश जाने की कोशिश कर रहे हैं तो अब उसमें भी आपको सफलता मिलने वाली है अंत में बात करेंगे मीन राशी के बारे में तो आपको बता दे आज आपको निविश अच्छे लाब मिलने वाले हैं आपको मानसिक तनाव सचुटकारा मिलने वाला है आप अपने काम करने की योजनाओं में अब सफल हो जाएंगे सगे संबंदियों के साथ अच्छे संबंद थापित हो रहे हैं तो ये था आज का राशिकल